जय hanuman Gyan Gun Sagar, Jai Kapish Tihun Lok Ujagar. Hanuman Chalisa की पहली चौपाई। Hanuman Chalisa पर पहले दोनों दोहे हमें उन सेट ऑफ कंडीशंस के बारे में बताते हैं जिनको फुलफिल करके ही आप Hanuman Chalisa को Practically अपनी Life में अप्लाई कर सकते हैं या पूरा लाभ ले सकते हैं। मेरे पिछले दो वीडियोस Hanuman Chalisa के पहले दो दोहों पर थे और उससे भी पहले जो Video था वो रिलीजियस सेक्रेड टेक्स्ट को अपनी Life में Practically अप्लाई करने के बारे में था। आप इस Video के साथ साथ वो तीनों वीडियोस भी अवश्य देखें, तभी आपको पूरी अंडरस्टैंडिंग होगी। जय hanuman। Hanuman Chalisa की पहली चौपाई का पहला भाग। hanuman शब्द के कई अर्थ बताए गए हैं। कुछ वर्जन्स में hanuman शब्द को डिसफिगर्ड जॉ के साथ जोड़ा गया है और कुछ वर्जन में इसे तमिल के एक शब्द से डिराइव किया किया गया है अनुमंत, यानी कि मेल मंकी के साथ भी इसे जोड़ के देखा गया है। कुछ वर्जन वर्जन्स में यह कहा गया है कि हनु एक संस्कृत शब्द है जिसका मतलब है डिस्ट्रॉयड और मान मतलब प्राइड। तो hanuman मतलब जो वो जिनका प्राइड डिस्ट्रॉय हो चुका हो या फिर वो जिनमें ईगो नाम की कोई चीज बची ही ना हो। 2017 में मैं से ही मैं ईगो वाले वर्जन पर ही बिलीव कर रहा हूँ। अपनी एक ब्लॉग पोस्ट में भी लिखा था और इस पर अध्ययन भी कर रहा हूँ। मेरी ऑब्जर्वेशन है कि अगर Hanuman Chalisa का पूरा बेनिफिट लेना है तो सबसे पहले अपनी ईगो को मारकर गंगा जी में बहा दे। जो आज तक हुआ उसे भूल कर एक फ्रेश बिगिनिंग करे, तभी आपकी जय होगी। ना तो आगे बढ़ने में ईगो कभी आड़े आएगी और ना ही ईगो के कारण छोटी मोटी चीजों पर समय व्यर्थ करेंगे। मेरे इस वर्जन के साथ कुछ लोगों के मतभेद हो सकते हैं, पर यह वर्जन है बड़ा लाभदायक। और दूसरे दोहे का आखिरी भाग था हरहु कलेश विकार। आप उस बुद्धिहीन वाले जोन में जाएं जो मैंने दूसरे दोहे वाले Video में बताया था और ये एनालाइज करें कि आपकी ईगो के कारण आपके जीवन में किस किस तरह के कलेश और विकार हैं और इनके कारण Life में आपने क्या क्या खोया है। Hanuman Ji रास्ता दिखाएंगे। ज्ञान गुण सागर, Hanuman Chalisa की पहली चौपाई का दूसरा भाग। ज्ञान यानी नॉलेज, गुण यानी टैलेंट और नॉलेज को अप्लाई करने की कैपेबिलिटी, और सागर यानी सी, समुद्र। समुद्र में बड़ी बड़ी नदियों, समुद्र में बड़ी बड़ी नदियों को अपने में समा देने की कैपेसिटी होती है। जैसे कि हमारी पवित्र नदी गंगा बे, जी बे ऑफ बंगाल में समा जाती है। Hanuman Ji को ज्ञान गुण सागर कहा गया है क्योंकि उनमें हर तरह के ज्ञान और हर तरह के गुण अपने अंदर एब्जॉर्ब करने की अनलिमिटेड कैपेसिटी है। वो इसलिए है क्योंकि वो एक कीन लर्नर है। हमें भी वो हंगर फॉर नॉलेज अपने अंदर पैदा करना है। Hanuman Chalisa में ज्ञान का असीम भंडार भरा पड़ा है, उसे एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी और उसे अप्लाई करने का संकल्प लेकर ही आप Hanuman Chalisa की अगली चौपाइयों की तरफ बढ़े। कैपेसिटी धीरे धीरे बढ़ेगी, लेकिन शुरुआत आज से ही करें। अल्टीमेट एम ये होना चाहिए कि जैसे एक सागर में नदियों को ऑब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी हमेशा रहती है, वैसी ही कैपेसिटी हमें अपनी नॉलेज बढ़ाने और उसे अप्लाई करने की बिल्ड करनी है।
जय कपीश, Hanuman Chalisa की पहली चौपाई का तीसरा भाग। कपि वानर को कहते हैं और कपीश वानरों का राजा। Hanuman Ji को यहाँ कपीश कहा गया है। एक वानर के कुछ पर्सनैलिटी ट्रेट्स हैं, intelligence, full of energy, witty यानी कि चतुर, क्यूरियस होना जो कि एक रेगुलर लर्निंग में हेल्प करता है, और फ्लेक्सिबल। ये सभी पर्सनैलिटी ट्रेट्स Hanuman Ji में भरपूर है और अगर हमें Hanuman Chalisa का पूरा लाभ उठाना है तो अपने अंदर भी स्ट्रेंथन करने होंगे। आप इस एस्पेक्ट को रिकॉग्नाइज करिए और Hanuman Chalisa की अगली चौपाइयों की तरफ बढ़िए। जब आप एक एक चौपाई के central message को Life में Practically अप्लाई करते जाएंगे तो ये सारे पर्सनैलिटी ट्रेट्स आप में समय समय के साथ समय के साथ स्ट्रेंथन होते जाएंगे, तभी मिलेंगे Hanuman Ji की AshtSiddhi और नवनिधियां। तिहु लोक उजागर, Hanuman Chalisa की पहली चौपाई का आखिरी भाग। Hindu धर्म में तीन लोक हैं, धरती मदर अर्थ जिस पर हम रहते हैं, आकाश स्काई और पाताल लोक यानी कि डीप डाउन द अर्थ। एक ह्यूमन पर्सनालिटी को मैं तीन भाग में बांट रहा हूं। धरती, वर्ल्डली थिंग्स, हमारा डेली रूटीन, हमारा फैमिली और सोसाइटी के साथ इंटरेक्शन और उससे जुड़ी चीजें जैसे कि आपका कारोबार, आपकी नौकरी, आपके पर्सनल रिलेशंस, रीति रिवाज। एक ह्यूमन अपना सबसे ज्यादा टाइम इसी पर व्यतीत करता है। आकाश, हायर Goals in Life, जो आप असल में बनना चाहते हैं लेकिन डेली रूटीन के कारण कर नहीं पाते। अगर थ्री इडियट्स आपने देखी है तो आप इस बात को समझ गए होंगे। पाताल लोक, आपके अंदर की सबकॉन्शियस पर्सनालिटी जो कि ना तो बाहर वालों को दिखती है और ना ही आप भी उसे अच्छी तरह पहचानते हैं। कुछ ह्यूमन ट्रेट्स जो इसमें आते हैं वो है hidden fears, hidden talents, hidden desires. हमें डेली रूटीन्स भी पूरे करने हैं, Life में जो असल बनना चाहते हैं उस तरफ भी कदम बढ़ाना है और अपनी सबकॉन्शियस पर्सनालिटी को पहचानना भी है। अगर आपके सबकॉन्शियस माइंड में कुछ नेगेटिव ट्रेट्स एम्बेडेड हैं तो वो आपको आगे बढ़ने से रोक सकते हैं। गलत पर्सनालिटी ट्रेट्स को अपने अंदर से दूर करना है और अच्छे पर्सनालिटी ट्रेट्स को स्ट्रेंथन करना है। इसके लिए किसी एक्सपर्ट के पास भी जाना पड़े तो जाएं, तभी तीनों लोकों में आपका डंका बजेगा। ये था Hanuman Chalisa की पहली चौपाई का central message. हर एक ही अपनी अपनी Life सिचुएशंस होती हैं अलग अलग, और स्किल सेट या एक्सपीरियंस भी अलग अलग होते हैं। जब भी ये डिलेमा हो Life में कि जो कर रहे हैं उससे कुछ अलग करना चाहते हैं या जो, तो वो बुद्धिहीन वाला जोन जो मैंने बताया था दूसरे दोहे वाले Video में, उस जोन में जाए और फिर पहली चौपाई के central message को दोबारा अध्ययन करें। नए आइडियाज मिलेंगे, नई डायरेक्शन मिलेगी। अगला Video Hanuman Chalisa की दूसरी चौपाई पर करूंगा। मेरा नाम Kujnish Vashisht है। मेरा Video देखने के लिए धन्यवाद।